नमस्कार किसान साथियों, मैं हूं आपका दोस्त दिलशाद, आपका बहुत बहुत स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल Indian Kisan Help में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आलू की फसल के बारे में कि यदि आपकी आलू की फसल से अच्छा उत्पादन लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको आलू का आकार यानी कि आलू का कंद बढ़ाना होगा। और यदि आप आलू का कंद बढ़ाना चाहते हैं तो आप क्या करें जिससे आपके आलू की फसल में कंद का आकार बड़ा हो जाए और आलू से आपको अच्छा उत्पादन मिल सके। ऐसी कौन सी दवा है जिससे आप ऐसा काम कर सकते हैं? तो दोस्तों सारी जानकारी आपको इस वीडियो में हम शेयर करने वाले हैं। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल Indian Kisan Help को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और साथ में बेल आइकन अवश्य प्रेस कर लें ऐसी ही खेती संबंधित जानकारी यूट्यूब पर सबसे पहले पाने के लिए। किसान साथियों, अगर आपकी आलू की फसल 45 से 50 दिन की हो गई है और आपने इससे पहले अनेक प्रकार के फर्टिलाइजर्स और दवाओं का उपयोग कर लिया है जिससे आपकी फसल अच्छी भी दिख रही है, लेकिन आपको इस स्टेज पे दो गलतियां बिल्कुल भी नहीं करनी है अपनी आलू की फसल से अच्छा उत्पादन लेने के लिए। सबसे पहले आपको इस स्टेज पे तो ह्यूमिक एसिड डालना बिल्कुल भी ना भूलें। जब आपकी आलू की फसल 45 से 50 दिन की हो जाए तो आपको 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आलू की फसल में आपको स्प्रे या फिर ड्रिप की सहायता से ह्यूमिक एसिड दे देना चाहिए। इससे क्या होता है कि जब आप अपनी फसल में ह्यूमिक एसिड दे देते हैं तो रेशेदार जड़ों का निर्माण अधिक होता है और जब अधिक रेशेदार जड़ों का निर्माण होगा तो कंद बनने के लिए अधिक गांठों का भी निर्माण हो जाएगा और इस प्रकार से आपके आलू की फसल में आलू की संख्या अधिक हो जाएगी। और इसके बाद आपको आलू का आकार बढ़ाने के लिए सेकेंड नंबर पे आपको प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का यूज करना चाहिए। और बात करें अगर बेस्ट प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर की, तो इसके लिए आपको बीएसएफ कंपनी का लिहोसिन यूज करना चाहिए। इसमें क्लोरमेक्वा क्लोराइड का कॉम्बिनेशन होता है। लिहोसिन पौधे की वेजिटेटिव ग्रोथ यानी कि अनावश्यक वृद्धि को रोक देता है और उसकी लंबाई को भी रोक देता है, जिससे क्या होता है कि पौधे में जो भी एनर्जी होती है वह पौधे के विभिन्न भागों में पहुंच जाती है, जिससे पौधा मजबूत हो जाता है और उसकी एनर्जी जो भी होती है वह फलों में भी संचित हो जाती है, जिससे फलों का आकार बड़ा हो जाता है। और फलों का जब आकार बड़ा हो जाता है तो उससे हमें अच्छा उत्पादन मिल जाता है। इसलिए जब हमारी आलू की फसल 55 से 60 दिन की हो जाए उस समय हमें लिहोसिन का उपयोग करना चाहिए, क्योंकि उस समय हमारे आलू की फसल की वेजिटेटिव ग्रोथ पूर्ण हो जाती है और हमें अधिक लंबाई की आवश्यकता नहीं होती है पौधे में, और हमारे पौधे की लंबाई को रोकना होता है। जब हमारे पौधे की लंबाई रुकेगी तभी हमारे फसल में कंदों का आकार बढ़ पाएगा, क्योंकि जो भी एनर्जी होती है वो कंदों में संचित हो जाती है पौधे के और कंदों का आकार बढ़ जाता है। इसलिए हमें 55 से 60 दिन की अवस्था में लिहोसिन का उपयोग अवश्य कर देना चाहिए अपनी फसल में। बात करें इसके डोज की, तो आपको 200 सौ एम एल लिहोसिन को प्रति एकड़ की दर से 150 लीटर पानी के साथ आपको स्प्रे कर देना चाहिए। बात करें इसके प्राइस की, तो आपको लिहोसिन का एक लीटर का पैक 1000 से 1100 रुपये के समथिंग मार्केट में मिल जाएगा। अगर आपको लिहोसिन मार्केट में नहीं मिल पाता है तो आप घरना केमिकल के चमत्कार टॉनिक का उपयोग कर सकते हैं अपने आलू की फसल में, आपको सेम रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे चमत्कार टॉनिक में भी। बात करें सावधानियों की, तो आपको लिहोसिन जब भी यूज़ करना है तो आपको नमी में यूज़ करना है। पहले आप अपने खेत में सिंचाई कर दें, उसके बाद आपको लिहोसिन का उपयोग करना चाहिए। आप लिहोसिन को ड्रिप या फिर स्प्रे की सहायता से दे सकते हैं अपने खेतों में।
और लिहोसिन हमेशा 10 से 15 डिग्री सेंटीग्रेड के तापमान पे वर्क करता है। इससे ज़्यादा अगर तापमान होता है तो आपका लिहोसिन अच्छे से काम नहीं कर पाता है, क्योंकि इसमें जो भी केमिकल होता है उसका यही गुण होता है कि यह 25 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर काम नहीं करता है। तो इसलिए आप जब भी इसका इस्तेमाल करें तो आप ये बात अवश्य ध्यान में रखें कि 10 से 15 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में ही तापमान होना चाहिए। इसलिए हमेशा आप लिहोसिन को शाम के समय स्प्रे करें, उसमें टेम्परेचर जो है थोड़ा डाउन रहता है। तो किसान साथियों, यही सब जानकारियाँ थी हमारे आलू के आकार को बड़ा करने के बारे में। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से आप हमें बता सकते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।